दोस्तों, राशन कार्ड किए जा रहे हैं निरस्त। जी हां, सूचना तो आपको मिल गई होगी कि राशन कार्ड निरस्त किए जा रहे हैं जो अपात्र हैं, और कुछ पात्र लोगों को भी निरस्त होंगे यदि वो काम ये नहीं करवाएंगे। कुछ काम सरकार ने बताए हैं वो काम करवाने पड़ेंगे। अपात्र लोगों के तो निरस्त होंगे ही और पात्र लोगों के भी निरस्त ना हो जाएं, इसलिए कुछ काम आपको करवाना पड़ेगा। वो क्या करवाना पड़ेगा पूरी जानकारी हम बताएंगे। लेकिन ये राशन कार्ड सिर्फ यूपी में ही नहीं बल्कि पूरे भारत में कई राज्यों में निरस्त होने की प्रक्रिया शुरू हो गई है और इसका सत्यापन शुरू हो गया है। लेकिन हम बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश की। उत्तर प्रदेश में योगी सरकार काफ़ी एक्शन के मूड में है और गरीब लोगों को लाभ पहुंचाने के लिए तरह तरह की योजनाएं और नियम पारित कर रही है। तो योगी सरकार ने यहां पर बहुत तेजी से काम शुरू कर दिया है। जून के बाद में सत्यापन शुरू कर दिया जाएगा। वैसे तो सत्यापन शुरू हो गया है और अन्य कई शहरों में, लेकिन सभी शहरों में जून के बाद सत्यापन शुरू हो जाएगा राशन कार्ड को लेकर। और जो अपात्र है उनका तो निरस्त होगा ही, साथ में पात्र लोगों का भी निरस्त हो जाएगा। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि जो पात्र लोग हैं उनको क्या काम करवाना होगा जिससे कि उनका निरस्त ना हो, और जो अपात्र लोग हैं वो राशन ले रहे हैं तो क्या पात्रता है कि वो अपना राशन कार्ड सरेंडर करें। सरकार ने आदेश दिया है सरेंडर करने के लिए अपना राशन कार्ड, उनके लिए ये अंतिम मौका है। उसके बाद में सत्यापन के बाद आपका जो है राशन कार्ड निरस्त कर दिया जाएगा। तो सबसे पहले पात्र लोगों की हम बात कर लेते हैं, क्योंकि पात्र लोगों में आय प्रमाण पत्र, जब आपके घर कोई सत्यापन के लिए आएगा तो आपको आय प्रमाण पत्र जरूर बनवा के रखना है। पुराने राशन कार्ड जो राशन ले रहे हैं लॉकडाउन के दौरान बनवाया था या उससे पहले, तो आपको अपना आय प्रमाण पत्र बनवा लेना है। आय प्रमाण पत्र यदि आपके पास नहीं होगा तो आपका राशन कार्ड निरस्त कर दिया जाएगा, क्योंकि सरकार का सीधा आदेश है कि आय प्रमाण पत्र होना जरूरी है। तीन लाख से ज्यादा की आय है नगर के क्षेत्रों में तो आप अपात्र होंगे, और यदि आप गांव में रहते हैं ग्रामीण क्षेत्रों में और दो लाख से ज्यादा की आय है आपकी वार्षिक, तो भी आपका निरस्त होगा। तो चलिए पूरी जानकारी हम आपको स्क्रीन पर ले जाकर दिखाते हैं न्यूज चैनल के माध्यम से कि क्या पात्रता है और क्या अपात्रता है, सरकार ने किन लोगों का जो है अपात्र माना है जिससे कि उनका निरस्त होगा और पात्र लोगों को क्या काम करना होगा। सीधे ले चलते हैं हम आपको मोबाइल स्क्रीन पर।
तो दोस्तों देखिए, यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है राशन कार्ड निरस्त होंगे और उसके मुख्य कारण क्या हैं। और यहाँ पर ये भी बताएंगे आपको कुछ जो पात्र लोग हैं उनके भी निरस्त हो सकते हैं यदि वो कुछ काम नहीं करवाते हैं। उनको जो काम करवाना होगा, सरकार ने जो आदेश दिया है वो उनको कराना है, तभी वो राशन ले सकते हैं, वरना उनका भी निरस्त होगा। और जो अपात्र लोग हैं उनका तो निरस्त होगा ही। तो यहाँ पर आपको दिखाते हैं राशन कार्ड जो हैं, जो लोग पात्र लोग हैं, यदि वो लोग राशन की दुकान से चावल, गेहूं या जो भी अनाज मिलता है वहां से ले रहे हैं गरीब कल्याण योजना के अंतर्गत, तो उनको यहाँ पर आपको नीचे दिखाते हैं वो छः महीने के अंदर एक भी बार राशन नहीं लेते हैं यानी छः महीने के अंदर राशन एक बार भी नहीं लेते हैं, कहीं जैसे बाहर चले जाते हैं, राशन कार्ड बना है, गरीब है, लेकिन वो छः महीने तक राशन नहीं लेते हैं तो उनका राशन कार्ड निरस्त कर दिया जाएगा। तो यहाँ पर ये देखिए लिखा है साफ साफ, राशन कार्ड धारक जो पात्र हैं यदि उन्होंने ये काम नहीं कराया तो उनका भी निरस्त हो जाएगा। पात्र है उनका भी हो जाएगा और जो अपात्र है उनका तो निरस्त करा रही है सरकार। इसके बाद में जो पात्र लोग हैं उनको अपना आय प्रमाण पत्र बनाकर रखना होगा, क्योंकि शासन ने सीधे आदेश दिया है कि जून माह के बाद में यहाँ पर जो है एक सत्यापन किया जाएगा। वैसे सत्यापन चल रहा है और जगह, लेकिन सत्यापन जब आपके यहाँ शुरू होगा जून माह के बाद हर जगह शुरू हो जाएगा तो आपका राशन कार्ड निरस्त कर दिया जाएगा। आय प्रमाण पत्र आपको जरूर करना है, सत्यापन के दौरान आपको दिखाना है, क्योंकि आय प्रमाण पत्र में जो है जिसकी आय दो लाख से ज़्यादा होगी वार्षिक तो उसका राशन कार्ड निरस्त कर दिया जाएगा। तो आप पात्र हैं और आप गरीब हैं, आप राशन लेते हैं और आपका राशन कार्ड पहले से बना हुआ है, कोरोना महामारी के दौरान बनवाया था या उससे पहले का है, तो आप अपना आय प्रमाण पत्र जरूर बनवा लें। राज्य सरकार द्वारा प्रमाणित, राज्य सरकार के अधीन जो होता है वो ज़रूर बनवा लें, नहीं तो आपका राशन कार्ड निरस्त हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं कि राशन कार्ड जो अपात्र लोग हैं उनका भी निरस्त होगा, क्योंकि सरकार ने सीधे आदेश दिया है जो अपात्र लोग हैं वो अपना राशन कार्ड अपने ब्लॉक में अधिकारी को सरेंडर कर दें और अपनी एक जिम्मेदार नागरिक होने की भूमिका निभा सकते हैं। इसके बाद में सरकार जो घर घर यहाँ पर सत्यापन प्रक्रिया चलाएगी तो आपका राशन कार्ड स्वतः ही निरस्त कर दिया जाएगा और आप जो अभी तक राशन लेते थे उसका भी आपको हर्जाना देना होगा और भुगतान करना होगा और आप पर जुर्माना भी लगेगा। सरकार ने यहाँ पर कहा है कि जून के बाद ये फैसला होगा, ये जो है चिन्हित किए जा रहे हैं सभी कार्ड धारक, उसके बाद में सरकार सीधे आदेश करेगी और सबके कार्ड निरस्त कर दिए जाएंगे जो अपात्र लोग हैं। तो कौन कौन अपात्र हैं ये भी आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पर किसी नगरीय क्षेत्र में परिवार की वार्षिक आय तीन लाख रुपए से अधिक है तो वो अपात्र माने जाएंगे, और ग्रामीण क्षेत्र में परिवार की वार्षिक आय दो लाख रुपए से अधिक है तो वो अपात्र माने जाएंगे। ये जो अपात्र लोग हैं वो मैं बता रहा हूँ कि कौन कौन अपात्र लोग हैं और उन्होंने बनवा रखा है। जो नगरीय क्षेत्र में रहते हैं, यदि तीन लाख से ज़्यादा वार्षिक आय है तो वो अपना कार्ड सरेंडर कर दें ब्लॉक में, या तो वो एक फार्म आता है वो भरकर आप आवेदन कर सकते हैं। उसके बाद ग्रामीण क्षेत्र है, उनकी वार्षिक आय दो लाख से ज़्यादा है तो भी वो अपात्र हैं और उनका भी कार्ड ये निरस्त किया जाएगा। और यदि आपकी इनकम ज़्यादा है, आप इनकम टैक्स भरते हैं, आयकर दाता हैं, तो भी आपका निरस्त हो जाएगा। परिवार में एक से अधिक शस्त्र होने पर, जो लाइसेंस शस्त्र का लाइसेंस होता है वो है, तो आपका जो है कार्ड निरस्त होगा, राशन कार्ड। परिवार में सौ वर्ग मीटर से अधिक में घर बना है तो आपका राशन कार्ड निरस्त होगा। घर में चार पहिया वाहन है तो भी आपका राशन कार्ड निरस्त होगा। घर में ए सी है या पाँच किलोवाट का जनरेटर है, पाँच किलो से ज़्यादा का, तो है आपका राशन कार्ड निरस्त होगा। तो ये प्रक्रिया फर्जीवाड़े को रोकने के लिए चला रही है सरकार, क्योंकि ये पात्र लोग ले रहे हैं, इसीलिए आपको खास ध्यान रखना होगा। ये पूरी जानकारी आप यहाँ से पढ़ सकते हैं और भी जानकारी आपको न्यूज़ चैनल के माध्यम से मिल जाएगी, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे नियम चला रही है योगी सरकार। अपात्र लोगों को यहाँ से अनाज से वंचित रहना पड़ेगा। तो दोस्तों आशा करते हैं कि हमारे द्वारा ये दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी और इसी तरह से सही और सटीक जानकारी पाने के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहें। तो दोस्तों अब आपसे हमारी मुलाकात होगी अगली वीडियो में सही सटीक जानकारी के साथ। जय हिंद, जय भारत।